दोस्तों इस वक्त हिंदुस्तान का कोना कोना गदर्टू के नाम से गोंज रहा है क्योंकि छोटा सा गाह हो या बड़ा सहर हो सभी दूर यहां पर गदर्टू फिल्म सिनमा घरों में पूरी तरह से धुम मचा रही है जितने भी सिनमा घरों में गदर्टू को चलाय जा रहा है उन सिनमा घरों के अंदर तो खचा खच भीड भरी हुई है लेकिन जितने लोग अंदर बेट कर फिल्म देख रहे हैं उससे जादा पबलिक सिनमा घरों के बाहर इंतजार कर रही है कि कब हमारी बारी आएगी और हम भी गदर्टू देखने जाएंगे तो दोस्तों गदर्टू के लिए जो लोगों की दिवानगी है वो दिन पे दिन बढ़ती जा रही है और इसी के कारण गदर्टू के जो बोक्स ओफिस कलेक्शन है वो सबको चोकाते जा रहे हैं जिया दोस्तों आपको बता दें कि गदर 2 को बॉक्स ओफिस पर रिलिज हुए तीन दिन हो चुके हो और तीन दिनों के अंदर फिल्म ने कर ली है ताबड तोड तमई तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे गदर 2 के सुरुवाती तीन दिनों के वल्ड वाइट कलेक्शन के बारे में और जानेंगे फिल्म ने हिंदुस्तान से कितने कमाए और और सिज मार्केट यानि की विदेशों से फिल्म का कलेक्शन कितना हुआ तो चलिए सुरुवात करते हैं देखते रहिएगा पूरा वीडियो साथ साथ कमेंट करके बताइएगा कि अगर आपने गदर 2 देखी तो ये फिल्म आपको कैसी लगी सुपर हिट या फ्लोग अनिल सर्मा के डायरेक्शन में बनी फिल्म गदर 2 जिस फिल्म में बोलियोड के बबबर सेर और एकसन के बाप सनी देवल नजर आ रहे है साती साती इस फिल्म में हमें देखने को मिल रही है अमिसा पटेल और उतकरस सर्मा दोस्तो इस वक्त फिल्म के जो दिवानगी है वो लोगों के सर पर चड़ चुकी है और इस फिल्म को देखने के लिए बुड़े हो बच्चे हो या जवान हो हर कोई सिनमा घर तक जा चुका है जिसकी वज़ा से ही फिल्म के जो कलेक्शन है अपने बज़ट से तीन गुना जादा सिर्फ तीन दिनों में हो चुके और फिल्म तीन दिनों में ही सुपर डूपर हिट का टेग हसिल कर चुकी है और फिल्म के इतनी जबरजस्त कमई देख कर कही न कही सनी देवल के लिए काफी जादा खुसी हो रही है क्योंकि दोस्तो फाइनली हमारे बच्पन के सु पूटल कलेक्शन के बारे में तो लगभग साहट करोड के बजट में बनी गदर टू जिसे दुनिया भर में 4000 स्क्रीन पर रिलिज किया था दोस्तो फिल्म ने रिलिज होते ही पहले दिन 40 करोड रुपे से जादा का इंडिया नेट कलेक्शन किया और ये फिल्म सनी देवल के करियर की सबसे बड़ी ओपनर बन गई वही दोस्तो फिल्म को अच्छे रिव्यूज मिले पबलिक का सपोर्ट मिला जिसके चलते फिल्म के दूसरे दिन के कलेक्शन में और भी बढ़ोतरी हुई और फिल्म ने दूसरे दिन ओल इंडिया नेट कलेक्शन 43 करोड से जाद समा घरों में पूरी तरह से हाउसफुल रही और इसी वजह से दोस्तो गदर्टू ने अपने तीसरे दिन लगभग 50 करोड का नेट कलेक्शन किया यानि कि पहले और दूसरे दिन से भी जादा और इसी के साथ गदर्टू का सुरुवाती तीन दिनों के अंदर ओल इंडिय नेट कलेक्शन 132 करोड रुपे से जादा का हो चुका है वही इंडिया ग्रोस कलेक्शन 158 करोड रुपे फिल्म ने तीन दिनों में विदेशों से लगभग 15 करोड रुपे कमा लिये इसी के साथ दोस्तो गदर्टू का जो सुरुवाती तीन दिनों में वर्ड़ वाइट कलेक्शन होता है यानि कि दुनिया भर का टोटल कलेक्शन वो हो रहा है 172 करोड का जिया दोस्तो फिल्म का बजट साहट करोड रुपे और फिल्म दुनिया भर में तीन दिनों में ही 170 करोड से जादा की कमई कर चुकी है तो दोस्तो फिल्म ने आज तो 170 करोड का आकड़ा पार कर दिया है और कल ये फिल्म बोक्स ओफिस पर 200 करोड का अकड़ा पार करेगी और परसु यानि कि 15 आगस्त तक इस फिल्म का वर्ल्ड वाइट कलेक्शन 200 करोड रुपे से भी जादा का हो जाएगा तो दोस्तो ये कन्फूर्म हो जाता है कि यहाँ पर गदर्टू का जो लाइफटाइम कलेक्शन है वो अब किसी भी हालत में 500 करोड तक जाएगा और अगर फिल्म दूसरे तीसरे हफते में और भी जबरजस्त चली तो साइध ये फिल्म बोक्स ओफिस पर फाइनल कलेक्शन 7-800 करोड रुपे तक भी कर सकती है बाकि दोस्तो आपको क्या लगता है गदर्टू का लाइफटाइम कलेक्शन कितना होगा कमेंड बोक्स में कमेंड करके जरूर बताए और आपके अपने इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूले मैं मिलता हूँ आप से अगले वीडियो में जब तक के लिए खायाल रखे अपना और अपने माता पिता का जैहिंद वंदे मातरम